नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय अब घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इसलिए कितने युवा युवती इस व्यवसाय को करियर का ऑप्शन बनाना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपको भी इसे करियर का ऑप्शन बनाना है। आपको भी मुर्गी पालन के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपको एक बात की जानकारी रखनी होगी कि मुर्गी पालन के व्यवसाय में जितना मुर्गियों का वहां पर होना जरूरी है उतना ही शेड का भी होना जरूरी है। यानी कि दोस्तों एक बात की जानकारी रखिए कि ऐसा माना जाता है कि सिर सलामत तो पगड़ी पचास और मुर्गी सलामत तो फार्म पचास। हाँ दोस्तों, यही तो आज हम देखने वाले हैं दोस्तों कि मुर्गियों का शेड उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसी के अंतर्गत दोस्तों अब गर्मियों से हम बरसात में जाने वाले हैं। बरसात में तेज बारिश होती है दोस्तों, वहां पर आंधी तूफान आते हैं और ऐसे में दोस्तों हमारी मुर्गी जिस शेड में रहती है वह शेड मजबूत और सुरक्षित होना जरूरी है। ऐसे में दोस्तों बरसात से पहले शेड की मरम्मत कैसे करें इसकी जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं, जिसके कारणवश दोस्तों आपके शेड में वहां पर कुछ भी दिक्कत ना रह पाए। इस कारणवश बरसात के इस मौसम में आपकी मुर्गियों को कुछ भी तकलीफ ना हो पाए। ऐसे में बरसात के मौसम से पहले शेड की मरम्मत कैसी करनी चाहिए इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला यह वीडियो अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए। किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यदि मानते हो तो दोस्तों आपसे गुजारिश करता हूं, विनती करता हूं कि Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, बरसात से पहले कैसे करनी चाहिए शेड की मरम्मत, आपको समझाता हूं। देखिए दोस्तों, शेड बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। बरसात हो या साथ ही में सर्दी गर्मी, कौन सा भी मौसम हो दोस्तों, बदलने वाला मौसम और साथ ही में जो वहां पर जंगली पशु पक्षी होते हैं उनसे अगर हमारे मुर्गियों का बचाव करना होगा तो शेड को मजबूत और सुरक्षित रखना होगा। फिर शेड को चार तरीके से मजबूत रखना होता है दोस्तों, समझाता हूं। सबसे पहली बात दोस्तों, शेड की निचली साइड, हाँ दोस्तों, जिसे हम पीसीसी कंक्रीट कहते हैं, जहां पर मुर्गियों की बीट होती है दोस्तों, उसे कहते हैं हम निचली साइड। दोस्तों निचली साइड के हमें किस तरह से रचना देखनी है दोस्तों, तो निचली साइड की तरफ ध्यान दीजिए कि निचली साइड में कहीं तो कहीं से सुराख तो नहीं है कि कहाँ वहां से नेवला आ सके, ऐसा देख लीजिए। अगर वहां पर कुछ दिक्कत शिकायत हो और डर लगता हो तो दोस्तों वहां पर आप सीमेंट कंक्रीट कर दीजिए, ताकि आप गुंजाइश ही मत छोड़िए कि निचले साइड से नेवला या दूसरा कोई ऐसा वहां पर एनिमल आएगा कि हमें दिक्कत वहां पर दे पाएगा। यानी निचली साइड को पहले सुरक्षित कर लीजिए ताकि आपको तकलीफ ना हो। उसके बाद दोस्तों हमें साइड वाली साइड पर ध्यान देना है, यानी कि जिस तरफ से जाली या दीवार होगी तो वहां पर भी सुराग नहीं छोड़ना है दोस्तों, और कहीं पर होगा तो उसे ढक लेना है दोस्तों, और कहीं पे जाली टूटी फूटी हो तो दोस्तों उसकी मरम्मत कर लेनी है। ये काम बरसात से पहले होना चाहिए, नहीं तो ऐन वक्त पे आपको बहुत ज्यादा तकलीफ यहाँ पर हो सकती है। उसके बाद दोस्तों ऊपर वाली साइड सबसे महत्वपूर्ण होती है दोस्तों। ऊपर वाली साइड यानी सीमेंट के पत्थरों का या टीन का पत्थरों का इस्तेमाल किया होता है दोस्तों हमने। पहली बात कि इसे मजबूती से आप वहां पर पैक कर लीजिए, यानी कि यदि टीन के पत्थरों को होगे तो नट बोल्ट में फिट कर दीजिए दोस्तों, ताकि यहां पर आंधी तूफान आए तो वहां पर हमारे शेड के ऊपर के जो हम पतरे कह रहे हैं दोस्तों, वो वहां पर जो है दोस्तों उड़कर जाने नहीं चाहिए। ऐसे में एक तो मुर्गियां मर सकती है, नहीं तो हमारा बहुत बड़ा लॉस हो सकता है दोस्तों। इसलिए ऊपर से पूरा उसको नट बोल्ट के साथ टाइट करके पैक कर लीजिए दोस्तों, और उस पर सही तरीके से वजन रख दीजिए।
उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि ऊपरी साइड से कुछ छोटे-छोटे सुराग हो तो उनमें एमसील डाल देना है, ताकि दोस्तों अंदर के साइड पर एक भी बूंद ऊपर से ना आ पाए, इतना आपको प्रबंध करना पड़ेगा। साथ ही में दोस्तों ऊपर की जो साइड है वहाँ पर हमने गन्ने के जो वहाँ पर पार्ट्स होते हैं कि जो गर्मियों के मौसम में ऊपर डाले होंगे तो उनको निकाल देना है, साफ सुफ कर लेना है दोस्तों। और जो ऊपर का शेड, जो शेड के ऊपर के टीन हो गए दोस्तों, उन पर स्लोप वहाँ पर 100% निकालना होगा। क्यों निकालना होगा दोस्तों? तो स्लोप निकालने की वजह से दोस्तों बारिश की वहां पर बूंदें गिरेंगी, यानी बरसात जब आएगी तो पानी डायरेक्टली नीचे आ जाएगा, यानी दोस्तों हमारे शेड के अंदर वहां पर नहीं जाएगा। इसका मतलब है दोस्तों कि हमारा शेड अंदर से गीला नहीं होगा। और आपको पता है कि शेड की अंदर ही साइड गीली होगी तो ही मुर्गियों के फार्म पर यहां पर 100% आ सकती है बीमारी। तो दोस्तों हमने नीचे से पैक किया, ऊपर से पैक किया, साइड से पैक किया, लेकिन जहां पर हमारी जाली है, जाली के अंदर तो पानी आ सकता है दोस्तों। फिर ऐसे में हमें क्या करना है दोस्तों, प्रबंध वहां पर जो है दोस्तों बाहरी साइड से ऊपर का आधा एक फीट का वेंटिलेशन छोड़ देना है दोस्तों, और प्लास्टिक का पर्दा लगवाना है दोस्तों। इसके लिए केबल के वायर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इसे ऐसा पैक कीजिए दोस्तों कि बहुत ज़्यादा तूफान आए, बरसात आए तो ये उड़ ना पाए और साथ ही में दोस्तों फट ना पाए। और दूसरी बात दोस्तों कि पानी की एक बूंद भी अंदर आने ना पाए। इसी तरीके से आपको पूरी सुरक्षितता को यहाँ पर अपनाना होगा। इसलिए मेरा कहना क्या है कि एक लाइन में ऊपर से, यानी ऊपर से, नीचे से, अंदर से, बाहर से ऐसा शेड मजबूत कीजिए कि बरसात की कोई भी बूंद अंदर आना पाए, यानी कि तकलीफ हमें 100% यहाँ पर नहीं होगी। तो इसके बाद क्या करना है दोस्तों, देख लीजिए कि चलो इतना तो हमने कर लिया। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि जो निचली साइड है दोस्तों वहां पर धान का छिलका डालना है दोस्तों। अगर आपके पास पुराना धान का छिलका हो तो 90 दिन के ऊपर के छिलका फेंक दीजिए, बाकी नया छिलका डाल दीजिए। मेरी आपके लिए सलाह होगी कि जितना हो सके धान का छिलके का ही इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये पानी को बहुत बढ़िया तरीके से सोख लेता है दोस्तों, जिससे आपके मुर्गियों पर वहां पर कौन सी भी बीमारी आने की संभावना जो होती है दोस्तों वो न के बराबर हो जाती है। उसके बाद दोस्तों आपने तो ये कर लिया कुदरत के साथ जो है दोस्तों, यानी बरसात के मौसम से पहले बरसात से, बरसात के माध्यम से जो आपको तकलीफ होगी उसे दूर करने के लिए। लेकिन दोस्तों यह भी बात ध्यान में रखनी होगी कि जंगली बिल्ली, बिल्ला, कुत्ता, कुत्ती, नेवला, इनसे भी बचाव करना ज़रूरी है दोस्तों। इसलिए अंदर से, बाहर से, नीचे से आपको एक भी सुराग नहीं छोड़ना है, ताकि वहां पर कोई भी जंगली बिल्ली, बिल्ला, नेवला, कुत्ता, कुत्ती आ पाए। यानी कि आपको एक लाइन में बताता हूं कि परिंदा भी पर ना मार सके, ऐसा मजबूत सुरक्षित शेड आप मरम्मत करके रख दीजिए, ताकि आपको तकलीफ नहीं होगी। लेकिन आप गलती कौन सी करते हैं दोस्तों कि जब आप वहां पर दिक्कत में आते हो तब भागा दौड़ी करते हो और सॉल्यूशन की तलाश करते हो। इसलिए दोस्तों आपको पता है ना बरसात आने वाली है, आपको पता है ना आंधी तूफान चलने वाला है, फिर ऐसी परिस्थितियों में इंतजार मत कीजिए। इंतजार से पहले ही आप सॉल्यूशन निकाल कर रखें ताकि तकलीफ 100% होगी दूर। तो ऐसे में दोस्तों आपका शेड मजबूत कर लीजिए, जहां पर बरसात के मौसम में बरसात आंधी तूफान अंदर ना आ पाए। और साथ ही में दोस्तों ऐसी सुरक्षितता कर लीजिए कि वहां पर दोस्तों बिल्ली बिल्ला कुत्ता कुत्ती नेवला या चील कौवा कोई भी अंदर आ ना पाए। यदि ऐसा सुरक्षित शेड बरसात से पहले मरम्मत करके रख दोगे तो आपके मुर्गियों का जो मॉर्टेलिटी रेट होगा दोस्तों वह न के बराबर होगा। यह भी आपको ध्यान में रखना 100% जरूरी है दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों तो इतना मजबूत तो शेड हमने तैयार कर लिया, लेकिन उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात एक लाइन में समझाता हूँ। नीचे से कोई सुराग हो तो ढक लीजिए, धान का छिल-, छिलका वहाँ पर नया डाल दीजिए, जो जाली होगी उसको मजबूत कर लीजिए, कहाँ पर टूटी फूटी हो तो मरम्मत कर लीजिए, ऊपर से सुराग हो तो यमसील लगवा लीजिए, स्लोप निकाल दीजिए पानी की निकासी के लिए, और साथ ही में कोई कूड़ा कचरा हो तो उसको भी साफ कर लीजिए और एंगल में फिट करके ऊपर से पत्थर रख दीजिए और साइड से यानी बाहरी वाली साइड से प्लास्टिक का पर्दा ऐसे लगा दीजिए कि जब बरसात आएगी तो दोस्तों हम बंद कर देंगे, बरसात जब चली जाएंगी तो वहां पर खोल देंगे ताकि हवा आती जाती रहेंगी और मुर्गियों के फार्म में बहुत ही वहां पर जो वातावरण होगा बहुत ही बेहतर वहां पर हो पाएगा। तो दोस्तों ऐसे तरीके से पूरी रचना कर लीजिए, मरम्मत कर लीजिए। प्यास लगने के बाद कुआं खोदने वाले व्यक्ति मुझे पसंद नहीं है, इसलिए गुजारिश करता हूं कि आप यह जो है दोस्तों जानकारी अमल में लाइए और आजकल में बरसात आने से पहले अपने शेड की मरम्मत कर लीजिए ताकि आपकी तकलीफ हो जाएगी 100% दूर। तो दोस्तों आज तक आपने आपका शेड वहां पर मरम्मत यानी दुरुस्त किया है नहीं किया है, कमेंट्स करके बताइए। और शेड की दुरुस्ती करते हुए, मरम्मत करते हुए कोई तकलीफ या सवाल आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, व्हाट्सअप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त udaylad आप सभी के चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।